आप सभी लोगों का Prisha IAS में स्वागत है। तो जैसा कि Science and Tech का लेक्चर हमने पहला शूट कर दिया था, जिसमें आपको ये बात बताया था कि कैसे हमें पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। The most important part is what to not read. क्या नहीं पढ़ना है ये सबसे बड़ी जो है चुनौती है। ये जानना जरूरी है कि हमें किसी भी सब्जेक्ट में क्या नहीं पढ़ना है, इसका जो है हमें पहले से पता होना चाहिए। इसलिए मैंने माइक्रो टॉपिक्स आपको बना दिए थे और ताकि हमें आइडिया रहे कि हमें उन माइक्रो टॉपिक्स में क्या-क्या अटैच करना है। तो आज हम लोग स्पेस का टॉपिक, जो कि, अ, Science and Tech में एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, एक महत्वपूर्ण पार्ट जो होता है, जहाँ से आपके स्टैटिक क्वेश्चन और डायनेमिक दोनों ही आते हैं। स्टैटिक की बात करें तो वहाँ टेक्नोलॉजी के बारे में बात आएगा। अगर आप 2018 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन देखेंगे तो पीएसएलवी के बारे में क्वेश्चन आया था, ठीक है, पीएसएलवी के बारे में क्वेश्चन आया था। पीएसएलवी क्या है वो लेक्चर के दौरान अब आपको बताएंगे। पीएसएलवी क्या है, जीएसएलवी क्या है, एसएलवी क्या है। सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स होते हैं ये, और इनके नाम कैसे रखे गए। पीएसएलवी है आपका polar satellite launch vehicle, GSLV है जियो जियो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स। तो इसके बारे में और चर्चा करेंगे समय के साथ। फिलहाल हम आपको समझाने की कोशिश करते हैं। देखिए, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, this is space lecture 1, Science and Tech part for UPSC by the Prisha IAS, IAS by IAS, the only team which is run by bureaucrats. तो यहाँ पे देखिएगा, आपको यहाँ पे एक रॉकेट लगा हुआ है। इस रॉकेट में आप देखिए इसरो का लोगो है, यहाँ पे भारत लिखा हुआ है और यहाँ पे तिरंगा का सिंबल है और हमारा इन्वेलप है, इन्वेलप। अगर हम इस रॉकेट की बात करें तो इस रॉकेट में देखिए ये दो रॉकेट लॉन्चर हैं, ठीक है, और ये यहाँ पे जो है, ये जो कैप है, यहाँ पे हमारा सैटेलाइट रखा जाता है। इस पूरे रॉकेट की संरचना कैसी हुई वो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि इसमें अलग-अलग पार्ट में क्या-क्या है, लिक्विड कहाँ पे रखा हुआ है, मतलब फ्यूल कहाँ पे रखा हुआ है, कितने तरह के फ्यूल्स होते हैं, नाम कैसे इसका, ये कौन सा रॉकेट है, पीएसएलवी है या जीएसएलवी है, ठीक है, इसके बारे में आज हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। तो आज का जो फ्लो रहेगा लेक्चर का, मैं आपको जिस्ट दे देता हूं कि आज के लेक्चर का फ्लो क्या है, क्या आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और क्या हमारा टारगेट होगा। तो पेन पेपर लेके बैठ जाइएगा आप लोग। तो आज पहले हम लोग अपने इसरो के बारे में तो पहले जानने की कोशिश करें, इसरो बना कैसे, इसरो की नींव कैसे रखी गई, और हमारी, हमारा जो प्रोग्रेशन, प्रोग्रेस है समय के साथ वो देखेंगे कि किस तरह से पहले इसरो को जो है कोई भी देश सपोर्ट नहीं कर रहा था, यानी कि कोई भी देश, चाहे वो यूएसए हो या रशिया हो, बीट जापान हो, कोई भी देश जो है टेक्नोलॉजी देने से किस तरह से मुकर रहा था और किस तरह से हमने जो है खुद की टेक्नोलॉजी बिल्ड की। जैसे हम बात करें क्रायो इंजन के बारे में, आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं। क्रायो इंजन रशिया ने भारत को दिया था जीएसएलवी को लॉन्च करने के लिए, जीएसएलवी मार्क 1।
इसको लॉन्च करने के लिए क्रायो इंजन जो है रशिया ने भारत को दिया था और यूएसए के दबाव होने, दबाव पड़ने के बाद उसने टेक्नोलॉजी शेयर करने से मना, मना कर दिया। जैसा कि हम लोग तो भारतीय हैं, हमें बस थोड़ी सी हिंट दे दो, टेक्नोलॉजी तो हम खुद बना लेंगे। तो भारतीयों के पास शुरुआत से ही बहुत प्रतिभा और कौशल थी। आप कहते हैं ना, वो कंप्यूटर दे दीजिए, हम उसका कॉन्फ़िगरेशन खुद बना देंगे देख के, खोल के। तो असेंबलिंग ताकत तो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। तो फिर हम लोगों ने मार्क टू और मार्क थ्री इन दो, दोनों में इन दोनों में क्रायो इंजन जो है वो खुद ही बना लिया था। अब क्रायो इंजन क्या है इसके बारे में अभी लेक्चर के दौरान ही हम आपको बताएंगे क्रायो इंजन क्या होता है। अब Science and Tech इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो गया कि अगर आप ध्यान से देखें तो न्यूज़ में काफ़ी रहता है। अभी अक्टूबर की अगर आप न्यूज़ देखे होंगे, अक्टूबर 2022 का, तो जो मॉम है, मार्स ऑर्बिटर मिशन, इसने अपना संपर्क जो है खो दिया है। तो ये भी करंट में न्यूज़ में है। अब ये न्यूज़ में बन जाएगा कि ये कब लॉन्च किया गया था। तो देखिए, ये लॉन्च तो वैसे केवल सिक्स मंथ के लिए किया गया था, इसकी लाइफ स्पैन केवल सिक्स मंथ थी, बट ये लगभग आठ साल जो है अपना कंप्लीट किया, एट ईयर इसने कंप्लीट किया और बहुत सारा इन्फॉर्मेशन जो है प्रोवाइड किया हमें। तो मून सर, मॉम ये न्यूज़ में था, तो इसको आपको पता होना चाहिए। दूसरा न्यूज़ आपको पता होना चाहिए, चंद्रयान टू, ये भी न्यूज़ में था, ठीक है। इसका रोवर फेल हो गया, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं कर पाया, तो वो भी हम आज के लेक्चर में जानने की कोशिश करेंगे कि चंद्रयान वन और चंद्रयान टू ये कैसा मिशन है, ये कैसा स्पेसक्राफ्ट मिशन है, दोनों में क्या अंतर है। फिर हम लोग डिफरेंट डिफरेंट लॉन्च व्हीकल के बारे में जानेंगे कि लॉन्च व्हीकल का विकास कैसा हुआ। पहले आपका ए एस एल वी आया, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल, जिसकी क्षमता केवल चालीस किलो थी। और आप देखेंगे कि इस लॉन्च व्हीकल को बनाने में हमारे पास बहुत ही कम संसाधन थे। आप देखेंगे साइकिल, अभी फोटो एक हम आपको दिखाएंगे, साइकिल्स पे रख के जो इसके पार्ट्स को एक जगह से दूसरे जगह पे लेके गए थे हम लोग। दूसरा पी एस एल वी, जो कि हाईली सक्सेसफुल लॉन्च व्हीकल है हम भारत के लिए, जिसको पचास से ज़्यादा जो है इसने लॉन्च किया successful in a single flight. और सबसे पावरफुल जी एस एल वी। और अब जो बात चल रहा है वो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के बारे में जो चल रहा है उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के साथ space lecture for UPSC. Myself engineer Anuj sir.
इसरो, जिस तरह से आपने बहुत नाम सुना होगा नासा का, लेकिन आपको इस बात का प्राउड होगा कि समय के साथ जो है इसरो जो है वो नासा को काफ़ी टक्कर दे रहा है। हम लोग ऐसी काफ़ी सारा टेक्नोलॉजी विकसित कर पा रहे हैं जिसके लिए पूरा देश, पूरा विश्व जो है हमारे ऊपर नज़र रखा हुआ है कि हम लोग इतने सस्ते सस्ते में लॉन्च कर देते हैं व्हीकल्स, लॉन्च व्हीकल्स। थोड़ी सी इतिहास पर नज़र डालते हैं इसरो के। तो 1962 आफ्टर इंडिपेंडेंस 1962 में 1962 में कह सकते हैं इसरो की नींव पड़ती है। Indian National Committee for Space Research, इन को इनको स्पार, फुल फॉर्म है इसका Indian National Committee for Space Research. ये पहला कदम था भारत में स्पेस टेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में कोई काम करने का, अंतरिक्ष कार्यक्रम को इंप्लीमेंट करने का ये पहला प्रयास था भारत का। इस कमेटी के बनने के बाद केरल के पास पहला रिसर्च स्टेशन बनाया जाता है केरल में। नाम आप याद रख लीजिएगा, नाम था इसका, शॉर्ट फॉर्म था T E R L S, TERLS, जिसका मतलब था Thumba equatorial rocket launching satellite. तो ये रॉकेट को लॉन्च करने के लिए बनाया गया था। और हम बात करें तो स्टार्टिंग में जो रॉकेट की सीरीज थी वो रोहिणी रॉकेट सीरीज थी, रोहिणी रॉकेट सीरीज, जो कि एटमॉस्फेयर के बारे में अध्ययन करने के लिए बनाया गया था। इसका रेंज 100 किलोमीटर अर्थ एटमॉस्फेयर से था, 100 किलोमीटर, 100 किलोमीटर से लेके 120 किलोमीटर के एल्टीट्यूड पे लॉन्च करने के लिए इसको बनाया गया था, जो कि बहुत ही सिंपलिस्टिक था। अब इसरो इन दिनों काफी न्यूज में है। अगर आप देखेंगे कि एक न्यूज यहाँ पे मैंने अटैच किया है, पेपर की कटिंग। अच्छा, एक चीज आपको बताना था कि आप Science and Tech को कैसे पढ़ेंगे। ये बड़ी समस्या जो है मेरे सामने बच्चों द्वारा पूछे गए मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे और जो भी हमारा सोशल मीडिया हैंडल है कि सर Science and Tech के लिए बार-बार पूछा जा रहा है कि आप बताइए how to study Science and Tech, क्योंकि सर ये पूरी तरह से करंट ओरिएंटेड सब्जेक्ट है और बहुत समस्या होती है इसको समझने के लिए, क्योंकि बहुत सारे टेक्निकल वर्ड्स हैं जो कि अमूमन नॉन साइंस बैकग्राउंड के बच्चे नहीं सुने होते हैं, इवन साइंस बैकग्राउंड के बच्चे भी नहीं सुने होते हैं। जैसे कि मैंने तो कंप्यूटर साइंस में अपनी मास्टर्स और बैचलर्स किया, बट रॉकेट टेक्नोलॉजी में क्या यूज़ होता है वो मैंने भी नहीं सुना है। तो मेरा एक सजेशन बस आप लोग के लिए यह है कि उस टर्मोलॉजी या जो भी कीवर्ड आते हैं उसके मोटा मोटा जो है आपको बस मतलब पता होना चाहिए। उसके बेसिक अगर आपको पता हो तो आपका काम चल जाएगा, आप चीज़ों को समझ सकते हैं। आपको बस एक नॉर्मल सोच रखनी है, समझ रखनी है कि कैसे काम करता है वो सैटेलाइट या उस सैटेलाइट के आउटपुट क्या थे, मकसद क्या था उसको लॉन्च करने का, यानी आउटकम आपको पता होना चाहिए बस। तो इसके लिए बुक्स बहुत बच्चे पूछ रहे थे, सर कोई बुक बता दो। देखिए कोई सिंगल बुक मार्केट में नहीं है जो कि Science and Tech के को कवर कर पाए। तो कैसे पढ़ें? देखिए आपको पढ़ना पड़ेगा न्यूज आर्टिकल से। आप द हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस के जो Science and Tech के न्यूज आते हैं उसको आप लोग को एक जगह पे क्रम वाइज जो है अरेंज करना पड़ेगा, कोई भी न्यूज हो। दूसरा जो गवर्नमेंट वेबसाइट है, जैसे कि इसमें मैंने जितने भी फोटो अटैच किए हैं वो इसरो से लिए गए हैं, तो इसरो की जो गवर्नमेंट वेबसाइट है उस पर आप जाके पढ़े। साथ ही साथ राज्यसभा टीवी में जो साइंस मिरर करके चैनल आता है उसके बारे में पढ़े, उससे आप लोग अपना साइंस मिरर। तो जितने भी आर्टिकल्स होते हैं उन आर्टिकल को आप एक जगह करते जाइएगा अपने सिलेबस के अनुसार। सिलेबस आपके पास ऑलरेडी है तो आपका कवर हो जाएगा। कोई सिंगल बुक नहीं हम आपको रिफर कर पाएंगे कि कोई एक बेहतरीन बुक बताइए। मार्केट में ऑलरेडी बहुत सारी बुक्स हैं but they are not up to dated book. पुरानी न्यूज़ को, पुराने जो है क्वेश्चन बैंक को मर्ज करके किताब बना दिया गया है, छः सौ रुपये में आपको बेचा जाता है। बट मेरा मानना है इस छः सौ को आप बचा लीजिए, इसकी ज़रूरत नहीं है कि आप वो बुक परचेस करें। जितने भी हैंडआउट मैं दूंगा, जो भी आपको टेलीग्राम ग्रुप पे और हमारे ऐप पे अगर अपलोड होता जाएगा समय के साथ, लेक्चर वाइज लेक्चर, आप बस उनको ही पढ़ लीजिए, आपका जो है साइंस की जो समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी। इसका तो आश्वासन मैं आपको दे सकता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी हर लेक्चर को बनाने के लिए जितनी भी रिसोर्सेज मैं बता रहा हूँ ऑलरेडी हम लोग फिल्टर करके ही आपको बना रहे हैं, क्योंकि डायनेमिक है। तो इसमें किसी कोई ऐसा व्यक्ति, विद्वान व्यक्ति नहीं होगा कि नहीं हमने इसमें मास्टरी की थी, हमने इसमें ग्रेजुएशन किया था, हमारा ये ऑप्शनल था, तो हम इस सब्जेक्ट को पढ़ा रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा डायनेमिक है, करंट में क्या चल रहा है, जो जिसको पकड़ होगी, समझ होगी, वो अच्छे से समझा पाएगा। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है पुस्तक कौन सा लें, बस क्लास नोट्स को बहुत प्यार से बनाइएगा। उम्मीद रहेगी कि आप क्लास नोट्स बहुत अच्छे से बनाएंगे।
पढ़ाते समय हो सकती है बहुत सी चीज़ें जो है मैं भूल जाऊंगा, जो इसमें ना पीपीटी में नहीं लिखा होगा या मेरे इसमें ना लिखा होगा, तो आप लोग रनिंग नोट्स जरूर बनाएंगे, रनिंग हैंड नोट्स आप जरूर बनाएंगे। ये आपका कर्तव्य है अगर आपको IAS बनना है तो, या कोई भी सिविल सर्वेंट बनना है तो। इतना तो देखिए आपको करना ही पड़ेगा, आपको कोई स्पून फीडिंग नहीं कराई जा सकती है, आप बहुत छोटे बच्चे नहीं हैं। देखिए ट्वेंटी एट्थ ऑफ फरवरी 2021 में इसरो एक बार न्यूज़ में आता है, काफ़ी चर्चित न्यूज़ में आता है। क्यों? क्योंकि इसरो पहली बार अपने रॉकेट के साथ गीता प्लस मोदी जी की तस्वीर को लॉन्च करता है, जो कि एक बहुत बड़ा कदम है। अब गीता को लॉन्च करने का था कि ये मैसेज देना चाहते थे कि पीस, शांति के लिए, और मोदी जी की जो फोटो है, तस्वीर को लॉन्च करने का मकसद था the initiative taken by Modi government to upscale the space technology. ये शुरुआती दौर से ही मोदी सरकार जो है वो साइंस को लेके काफ़ी ज़्यादा जुझारू रही है और इसरो में काफ़ी कंट्रीब्यूशन भारत के प्रधानमंत्री द्वारा किया जाता है, क्योंकि वो कमेटी को चेयर भी करते हैं। तो ये आप देखिएगा कि भगवत गीता को एसडी कार्ड में मतलब एसडी कार्ड में स्टोर करके, मतलब मेमोरी कार्ड में इसको लॉन्च किया गया था। लॉन्च व्हीकल था P S L V C fifty one. ये भी आप याद रखिएगा एमसीक्यू में अगर आप 2018 का क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें पी एस एल वी के बारे में क्वेश्चन था, मैं आपको भी क्वेश्चन बता दूंगा थोड़ी देर में। तो वहां पे आपको छोटी-छोटी बातें पूछी जाती है कि कौन से लॉन्च व्हीकल से किया गया था। तो पी एस एल वी तो सबको पता है, बट पी एस एल वी में आप याद रखिएगा सी फिफ्टी वन, ये इनके सीरीज हैं जो भी आज तक पी एस एल वी बने हैं, ठीक है। चेयरमैन कौन है आप रखिएगा, के सिवान चेयरमैन है, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया था। ये देखिए मैंने ये तस्वीर लगाई है, इस तस्वीर से बस हम ये आपको दिखाना चाहते हैं कि शुरुआती दौर में इसरो द्वारा जो है कितनी कठिनाइयों से जो है रॉकेट जो है बनाया गया था। अब देखिएगा हमारे पास इतने भी संसाधन नहीं थे कि हम लॉन्च पैड बना पाए 1969, और आज समय है 2022। आज हमारे पास काफी पावरफुल रॉकेट लॉन्चर हमारे पास हैं और किफायती भी।
हमने मंगलयान को 300 करोड़ में ही बना के लॉन्च कर दिया था। 300 या 400 अप्रोक्सीमेटली है, 300 अप्रोक्सीमेटली कर सकते हैं। कोट आप देख लीजिएगा, मैं भी अटैच कर दूंगा। तो मोदी जी ने कहा था कि सॉरी चंद्रयान टू के समय, चंद्रयान टू के समय इसकी जो कॉस्टिंग पड़ी है उतने में हॉलीवुड की एक मूवी है, उसकी कॉस्टिंग जो है इससे ज़्यादा पड़ गई थी। मार्स मूवी थी, एक मूवी है हॉलीवुड की मार्स, उसकी कॉस्टिंग जो है काफ़ी ज़्यादा पड़ गई थी हमारे सैटेलाइट। तो हमारा सैटेलाइट काफ़ी सस्ता होते जा रहा है। सस्ता इन द सेंस ऐसा नहीं कि सस्ता होता जा रहा है, हम ऐसी क्वालिटी बिल्ड कर पा रहे हैं। और जो विश्व की जो सो कॉल्ड पावरफुल आपकी एक कंपनी है एलन मस्क की स्पेस एक्स, उनको इस बात की चिंता होनी चाहिए, क्योंकि स्पेस एक्स 400 से 500 करोड़ तो केवल लॉन्च के लिए ले लेता है, और हम लोग इतनी टेक्नोलॉजी विकसित कर दिए हैं कि अब हम लोग इसको जो है 80 से 90 करोड़ में ही अपने सैटेलाइट को जो है अंतरिक्ष में भेज दे रहे हैं। तो मेरे कहने का बस मतलब था कि ये फोटो देखिए, ये व्यक्ति जो है जिसमें ये आपका कोन जो है जहाँ पे हमारा सैटेलाइट रखा जाता है, इसको किस तरह से साइकिल के स्टैंड पे ले जा रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह, और वहां से लेके इस जर्नी से लेके जब हमारे पास कोई स्पेस स्टेशन भी ढंग से नहीं था, कोई हमारे पास प्लेटफॉर्म भी नहीं था, वहां से लेके आज, आज का जो दौर है, अगर आप आज का देखेंगे लॉन्च इवेंट, तो हमारे पास एक से एक बेहतरीन लॉन्च रॉकेट है हमारे पास, एक से एक हमारे पास लॉन्च पैड है। मैं आपको फोटो दिखाता हूँ, ये टेक्निकल्स के बारे में थोड़ा देर में आते हैं, हम आपको एक फ़ोटो दिखाते हैं कि हमारे पास अब कैसा लॉन्च पैड आ चुका है। देखिए अब हमारे पास टेक्नोलॉजी कैसे डेवलप कर गया है। ये देखिए पीएसएलवी का है ये, और अब हमारे पास हर तरह का या कह सकते हैं बेहतरीन या उच्चतम क्वालिटी का अब हमारे पास लॉन्च पैड और सैटेलाइट हो चुका है, जो कि सीधे सीधे हम विश्व स्तर पर नासा को टारगेट कर रहे हैं या नासा को कंपटीशन दे रहे हैं। तो हम लोग इसरो की जर्नी पे थे, तो आगे बढ़ते हैं इसरो की जर्नी से होते हुए फिर हम थोड़े बेसिक टर्म्स पे भी आ जाएंगे, क्योंकि आपको बेसिक टर्म पहले समझ आना चाहिए, उसके बाद आपको सैटेलाइट लॉन्च कॉन्सेप्ट समझ आएगा कि ऑर्बिट किस ऑर्बिट में लॉन्च किया जाता है, किस सैटेलाइट को और ऑर्बिट क्या होती है, वो हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे।
इसरो की एक शाखा है एंट्रिक्स कॉरपोरेशन। एंट्रिक्स कॉरपोरेशन को 1992 में बनाया गया था। एंट्रिक्स कॉरपोरेशन का काम था कि विश्व स्तर पर सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए कस्टमर का खोजना, क्योंकि देखिए सैटेलाइट सभी लोग बना लेते हैं, लेकिन लॉन्च करने के लिए जो लॉन्च व्हीकल चाहिए वो काफ़ी महंगा होता है। और इसरो ने काफ़ी बेहतरीन और अच्छा कह सकते हैं आधुनिक टेक्निक जो है डेवलप कर लिया था। तब हमें उस टेक्निक को अब वर्ल्ड के मार्केट में बेचना था, क्योंकि पैसे हमें काफ़ी बड़े अमाउंट में जो है हमें पैसे वहीं से आते बाहर से, जिनके सैटेलाइट हम लॉन्च करते हैं। हमारा जो पहला सैटेलाइट था उसको लॉन्च करने के लिए हम लोगों ने सोवियत या रशिया का जो है हमने लॉन्च व्हीकल यूज़ किया था। तो शुरुआती दौर में हम लोग काफ़ी निर्भर थे दूसरे के लॉन्च व्हीकल पे अपने सैटेलाइट को लॉन्च करने के लिए। तो पहला था हमारा आदित्य सैटेलाइट। अब आप देखेंगे कि हम खुद ही जो है अंतरिक्ष करके कॉर्पोरेशन बना दिए हैं, जो कि विश्व में दूसरे देशों को हम लॉन्च व्हीकल प्रोवाइड कर रहे हैं कि सैटेलाइट आप बना लो, रॉकेट हम दे देंगे। अब सरल भाषा में अगर हम बताएं सर ये लॉन्च व्हीकल क्या है, तो जैसे देखिए हम आपको ये समझा देते हैं कि लॉन्च व्हीकल का इतना काम है, ये रॉकेट का पार्ट जो होता है, ऊपर हम ऐसे कोन लाइक स्ट्रक्चर बनाएंगे, यहाँ पे आपका हम सैटेलाइट रख देंगे, जो भी आप सैटेलाइट जिन देश से बना रहे हैं एक्स वाई जेड, और ये हमारा लॉन्च व्हीकल होगा जो कि हम निर्माण करेंगे और इसको अंतरिक्ष में भेजेंगे। तो ये लॉन्च व्हीकल को, सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को जो है कॉमर्शियली बेचती है एंथ्रिक्स कॉर्पोरेशन, जो कि इसरो द्वारा उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया था। अब जो न्यू बॉडी बनाई गई है इसको डील करने के लिए उसका नाम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। ये मोदी सरकार द्वारा बनाई गई है और प्राइवेट कंपनियों को प्राइवेट कंपनियों को मोटिवेट किया गया है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है पार्टिसिपेट करिए लॉन्च व्हीकल में और ग्लोबली जो है हम अपनी छाप छोड़ पाएँ। तो जो न्यू एजेंसी आप ये नाम याद रखिएगा, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, जो कि पहले एंथ्रिक्स हुआ करती थी, एंथ्रिक्स कॉर्पोरेशन 1992 में बनाई गई थी। इसरो का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है। कुछ ये देखिए ऐसा कुछ होता है। ये सेक्शन जो होता है पेलोड सिस्टम, यहाँ पे रखा जाता है आपका सैटेलाइट। ये गाइडिंग सिस्टम एक होता है, जो गाइडिंग सिस्टम आपके अर्थ ऑब्जर्वेटरी से कंप्यूटर से कनेक्टेड होता है, अर्थ के ऑब्जर्वेटरी से, जो कि हम यहाँ से अपने सैटेलाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। ये आपका फ्यूल टैंक है।
अब हम लोग पढ़ेंगे फ्यूल भी दो तरह का होता है, सॉलिड, लिक्विड भरते हैं इसमें। ये ऑक्सीडाइजर, ऑक्सीडाइजर क्यों चाहिए हमें, देखिए समझाते हैं हम आपको। आग लगने के लिए ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, तो कैच अ फायर, फायर के लिए हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है, और अंतरिक्ष में ऑक्सीजन जो है वो उपलब्ध नहीं होता है बाहर की तरफ। तो ऑक्सीजन जो है ऑलरेडी हम पहले से ही अपने रॉकेट में कैरी करके चलते हैं, और यहाँ पे एक चैम्बर होता है जहाँ से ऑक्सीजन और फ्यूल को लाके कंबशन करते हैं यहाँ पे नोजल पे। और ये जब ये जलता बर्न होता है तो नीचे की तरफ जो है ये प्रेशर एग्जर्ट करता है, न्यूटन का थर्ड लॉ यहाँ पे अप्लीकेबल होता है, थ्रस्ट जनरेट करता है, थ्रस्ट, थ्रस्ट जो है ये जनरेट करता है। Thrust is the force applied by any fluid. तो every action has a opposite reaction. Newton का जो तीसरा नियम होता है, न्यूटन का जो तीसरा सिद्धांत होता है, थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग ये थ्रस्ट नीचे की तरफ लगता है और ये इतना ज्यादा लगता है न्यूटन में, किलो न्यूटन में, कि इसका अपोजिट रिएक्शन होता है जिससे कि रॉकेट हमारा ऊपर की तरफ जाता है। अब आपको ये भी समझना चाहिए कि हमें बस उतना ही बल चाहिए होता है रॉकेट को एक ऑर्बिट, एक फिक्स ऑर्बिट में ले जाने तक, उसके बाद हमें फोर्स यानी कि बल नहीं देना पड़ता है। अगर ये अर्थ है तो इस अर्थ के अभी हम बताएंगे कितना, यहाँ तक केवल जो है हमें रॉकेट की जरूरत पड़ती है, उसके बाद जो है ये पर्टिकुलर ऑर्बिट में अपने आप जो है रॉकेट रिवॉल्व या सैटेलाइट जो है रिवॉल्व करने लगता है। अब इन अलग-अलग ऑर्बिट का नाम है, हम अभी थोड़ी देर में आपको बताते हैं कि लो अर्थ ऑर्बिट नाम है, जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट नाम है, ये सारे कीवर्ड है जो हम अब थोड़ी देर में आपको इससे आपको रूबरू कराएंगे। तो आप याद रखिएगा कि सैटेलाइट या लॉन्च व्हीकल में आपका जो यूज होता है वो आपका रॉकेट कहलाता है, और जो मिसाइल यूज होता है उसको में जेट स्ट्रीम कहलाता है, जेट कहलाता है, जो नॉट जेट स्ट्रीम, जेट कहलाता है। अब रॉकेट और जेट में क्या अंतर है ये हमें आपको पता होना चाहिए। रॉकेट एंड जेट, रॉकेट में ऑक्सीजन सिलेंडर ये ऑलरेडी इसके अंदर भरा रहता है, ऑक्सीडाइजर कैरी करके चलता है, बट जेट में ये नेचर से ऑक्सीजन लेता है, यानी कि ऑक्सीडाइजर जो है वो नेचर से लेता है, जबकि रॉकेट में ऑक्सीडाइजर इस कंपार्टमेंट में पहले से ही फिल्ड रहता है।
उसके कई कारण हैं, एक तो ब्लास्ट ना हो, ये ज़्यादा हीट जनरेट होगी तो ये खुद ही जल जाएगा, उसके भी कई कारण हैं। तो रॉकेट का पूरा एक अपना मैकेनिज्म होता है इसको लॉन्च करने के लिए, ठीक है। और मिसाइल्स वगैरह में हम लोग जेट लगाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए रॉकेट और जेट में क्या अंतर होता है, क्योंकि ये बेसिक बेसिक डिफरेंस अगर आपको नहीं पता होगा तो आप जो है अपने आंसर में गलत कर पाएंगे, गलत लिख देंगे ना रॉकेट के बारे में पता ना आपको जेट के बारे में पता है। तो मैं यहाँ थोड़ा सा लिख देता हूँ डिफरेंस बिटवीन, या आगे मैंने अटैच किया होगा, यहाँ पे मैंने लिखा भी होगा रॉकेट एंड जेट। तो rocket is an non, rocket is an non air breathing system, it has own fuel and oxidizer. Whereas, whereas लिख लीजिएगा, मैं आपको बोल देता हूं, whereas, whereas jet, jet is an air breather, air breathing is an air breathing, air breathing system, मतलब ये ऑक्सीजन जो है वो वातावरण से लेता है। Jet carry only fuel and do not carry oxidizer, it only carry fuel and do not carry oxidizer. ये अंतर है आपका रॉकेट और जेट में। ये दो, दो कीवर्ड आपको पता होने चाहिए। फिर आपको अभी थोड़ी देर में हम बताते हैं कि फ्यूल जो यूज होता है रॉकेट्स में वो भी दो तरह के होते हैं, सॉलिड फ्यूल और लिक्विड फ्यूल। सॉलिड फ्यूल को आप कंपेयर कर सकते हैं पटाखों में भरे जाने वाले बारूद से। अमूमन जो आप लोग दिवाली में रॉकेट उड़ाते हैं तो उसमें जो बारूद भरा जाता है उसको कहते हैं रॉकेट सॉलिड फ्यूल। और रॉकेट फ्यूल जो होता है, जो सॉलिड फ्यूल होता है वो कंट्रोलेबल नहीं होता, कहने का मतलब वो कंट्रोल नहीं कर सकते हम उसके एक्सप्लोजन को, और बहुत ज्यादा ही जो है हीट प्रोड्यूस होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए कुछ रॉकेट का मैंने यहाँ पे फोटो लगाया हुआ है, ठीक है। ये रहा आपका जेट का फोटो जो कि मिसाइल वगैरह में यूज होता है। It is an a breathing, air breathing, that is its carry its fuel but not the oxidizer, therefore they rely on atmosphere oxygen. अब देखिए यहाँ पे अगर कीवर्ड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ये निर्भर करता है, यानी इसकी जो डिपेंडेंसी होती है वो ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर पे होती है। ये मिसाइल है, ये कैसे मूव करेगा? जब इसमें कंबशन होगा तो पीछे की तरफ जो है थ्रस्ट लगेगा, पीछे की तरफ यहाँ से थ्रस्ट लगेगा और इसका इंपैक्ट होगा बाहर की तरफ, तो ये आगे की तरफ मूव करेगा। आप देखेंगे ये कोन स्ट्रक्चर का बनाते हैं, इसमें भी फिजिक्स है, ठीक है, कि जितना कोन स्ट्रक्चर का होगा यहाँ पे क्या होगा, प्रेशर कम होगा तो इसकी स्पीड क्या होगी, ज्यादा होगी। और यहाँ पे जो है फ्यूल भरा जाता है, ये कंपार्टमेंट में आपका फ्यूल भरा जाता है, ठीक है। तो डिफरेंट डिफरेंट पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन करने का बस हमारा मकसद यह था कि आपको थोड़ा इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट डेवलप हो पाए। जो पहले कभी भी नहीं पढ़े हो साइंस या पहली बार सुन रहे हो तो भी आपको एक इंटरेस्ट एक डेवलप हो। ये वही है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था। अब देखिए, अब थोड़ा सा बेसिक पे चलते हैं। बेसिक पे चलने का मकसद ये है कि अगर आपको पहले कुछ बातें ये बताया जाए कि ये जो उपग्रह होते हैं, यानी कि सैटेलाइट की बात करें, hindi में उपग्रह कहते हैं, इन सैटेलाइट को किस कक्ष में यानी कि किस ऑर्बिट में छोड़ा जाता है ताकि जो है वो सेलेस्टियल बॉडी का जो है एक चक्कर काटता रहे। जैसे कि अगर आपने सोलर सिस्टम पढ़ा होगा तो वहां पे मैंने नेचुरल सैटेलाइट के बारे में बहुत सारी बातें की थी। अर्थ का नेचुरल सैटेलाइट क्या है? मून है। तो हम मैन मेड यानी आर्टिफिशियल सैटेलाइट उपग्रह जो लॉन्च करते हैं तो वो किस कक्ष में लॉन्च करते हैं, यानी कि किस ऑर्बिट में लॉन्च करते हैं ताकि जो है वो उस खगोलीय पिंड के इर्द गिर्द घूमता रहे। तो आपके जहन में एक सवाल ये आना चाहिए कि भैया ऑर्बिट है क्या। पहला सवाल ये कि व्हाट इज ऑर्बिट और इस ऑर्बिट का शेप कैसा होता है, व्हाट इज ऑर्बिट। दूसरा सवाल आपका आना चाहिए इसका साइज क्या होता है और शेप क्या होता है। ये सवाल आपके जहन में होना चाहिए। अब थोड़ा सा और मैं आपको बेसिक बताता हूं। सैटेलाइट लॉन्च करने के लिए हम दो चीज का ध्यान रखते हैं। एक पहला ऑर्बिटल वेलोसिटी और दूसरा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी या गुरुत्वाकर्षण का बल। थोड़ा सा मैं अगर आपको साइंस बताने की कोशिश करूं तो देखिएगा, न्यूटन के यूनिवर्सल लॉ के हिसाब से अगर कोई भी दो बॉडी है, चाहे वो कहीं पे भी हो, और इसका मास m1 है और इसका मास m2 है, ये बॉडी कहीं पे भी हो सकती है, सेलेस्टियल बॉडी भी हो सकती है, दो प्लैनेट्स भी हो सकते हैं, और इनके बीच में दूरी अगर d है तो इनमें लगने वाला जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो capital G mass m1 mass m2 upon d square है। D है आपका इन दोनों ही खगोलीय पिंड के बीच की दूरी, यानी दोनों ही सेलेस्टियल बॉडी के बीच की दूरी को हम लोग d बोलते हैं। और G आपका होता है यूनिवर्सल, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, और इसकी जो वैल्यू है वो फिक्स है, ये कभी चेंज नहीं हो सकती है। दूसरा जो एक्सेलरेशन लगता है, मतलब नीचे की तरफ जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लगता है किस अर्थ के द्वारा, इसका फॉर्मूला होता है capital G and mass of earth upon radius of earth क्या स्क्वायर। यानी कि आप ये देखेंगे कि जो जी का मान आता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो मान आता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, या कहीं कहीं पे इसको हम लोग 10 भी ले लेते हैं, ये डिपेंड करता है मास ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ अर्थ पे। यानी कि अगर आप बात करें दो पॉइंट ले लें, अगर हम यहाँ सेंटर में ले लें तो यहाँ पे जी की वैल्यू जीरो होती है क्योंकि यहाँ पे आर जीरो हो गई, और ये मान लीजिए यहाँ पे जी पी है, मतलब acceleration due to gravity on pole, और ये मान लेते हैं जी ई है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो हमारा जो अर्थ है वो कैसा है, चपटा है, जियोइड शेप का होता है। अब जियोइड शेप होने के वजह से हमारा अर्थ कुछ ऐसा है जिसमें इक्वेटर की लेंथ ज्यादा है और पोल की क्या है, कम है। ये बेसिक साइंस आपको समझा रहे हैं ग्रेविटेशन का टॉपिक, जिससे कि आप सैटेलाइट को समझ पाए अभी आगे। ये जो समय समय पे बेसिक आपको बताना है ये बहुत ही अहम हो जाता है, क्योंकि मैं यह सोच कर पढ़ा रहा हूं कि हर वो बच्चा जो पहली बार स्पेस टेक्नोलॉजी के बारे में सुन रहा हो तो जितनी रिक्वायरमेंट उसको हो सकती है वो सारी बातें आपको बता दिया जाए। ये जो भी बता रहा हूं इसको आप रनिंग हैंड में प्लीज लिखिए, क्योंकि मैंने यहाँ पे नोट्स में नहीं लिखा है। तो acceleration due to gravity G P की जो वैल्यू होगी ये चूंकि कम है, तो अगर थोड़ा सा अगर आप मैथ बेसिक लगा लेंगे तो ये दूरी ज्यादा है, ये दूरी कम है, यानी कि यहाँ पे जीपी की जो वैल्यू होगी, स्मॉल जीपी की जो वैल्यू होगी वो बड़ी होगी स्मॉल जी ई से, क्योंकि इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि एक दूसरे के अपोजिट है, इसलिए ये वैल्यू ज्यादा होगी।
तो अगर हमें कोई सैटेलाइट पोल की तरफ छोड़ना है, आप समझने की कोशिश करिएगा, तो हमारे पास दो फैक्टर है। मान लीजिए उपग्रह है तो एक उपग्रह पे जी ई नी-, जी पी नीचे की तरफ लग रहा होगा, मान लीजिए ऑर्बिटल वेलोसिटी हमारी ऑर्बिटल वेलोसिटी वी ओ है। इन दोनों में हमें समन्वय बैठाना पड़ेगा, मतलब कुछ ऐसा बैलेंस बैठाना पड़ेगा कि ये कुछ इसके इर्द गिर्द घूमे ऐसे इलिप्टिकल पाथ में या सर्कुलर पाथ में। वह तभी संभव हो सकता है जब ये दोनों यानी कि ऑर्बिटल वेलोसिटी और जीपी की वैल्यू बराबर हो जाए। अगेन यहाँ पे प्रोजेक्टाइल का कॉन्सेप्ट आएगा फिजिक्स का। अगर ये दोनों बराबर होता है तो इसके रिजल्टेंट, ये इसको रिजल्टेंट बोलते हैं, वेक्टर एडिशन होता है ये। यहाँ इस आपका जो रिजल्टेंट फोर्स लगेगा वो इनके बीचों बीच लगेगा, समझिएगा। तो अगर ये देखिए यहाँ पे मैंने फोटो लगाया हुआ है, मैं इसको क्लियर कर देता हूं। ये देखिएगा, तो हमें उतना ही फोर्स देना पड़ता है, ये जो लेंथ दी गई है, ये देखिएगा आप, ये, ये देखिए ये ऑर्बिट में सैटेलाइट हमारी घूम रही है। ये आपका जो है नीचे की तरफ है, ये एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है और ये आपका ऑर्बिटल वेलोसिटी है। आप कल्पना करिए कि अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वो ज्यादा हो जाए ऑर्बिटल वेलोसिटी से, तो आपका सैटेलाइट क्या हो जाएगा, फिर से आपका जो है हिंद महासागर या बे ऑफ बंगाल किसी में जाके फिर गिर जाएगा, मतलब अपना कक्ष जो है वो नहीं छोड़ पाएगा, यानी कि वो ऑर्बिट में नहीं जा पाएगा। दूसरे केस में कल्पना करिए कि अगर ऑर्बिटल वेलोसिटी ज्यादा हो जाए एक्सेलरेशन से, तो इसका मतलब सैटेलाइट इस कक्ष में जाए, ऐसे जाएगा ऊपर और फिर ऐसे निकल जाएगा, यानी कि फिर ऑर्बिट में घूमेगा ही नहीं, तो आपको इंफॉर्मेशन भी नहीं मिलेगा। तो जानने वाली बात यह है कि लॉन्च करते समय हमें इस बात का ध्यान देना है कि हमारी जो ऑर्बिटल वेलोसिटी है और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है उनके बीच में समन्वय यानी कि वो बराबर होने चाहिए। तो पहला फैक्ट आपको याद रहना चाहिए कि किसी भी सैटेलाइट का किसी भी ऑर्बिट में घूमने के लिए जो कंडीशन है वो ये है कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी बराबर होना चाहिए ऑर्बिटल वेलोसिटी के, तभी जो है वो परिक्रमा करेगा किसी भी सेलेस्टियल बॉडी के। उम्मीद है यहां तक आपको समझ आया।
तो ऑर्बिट क्या होता है? किसी खगोलीय पिंड के चारों तरफ एक सर्कुलर या इलिप्टिकल पाथ को हम लोग ऑर्बिट कहते हैं। अगर हम यहाँ पे डेफिनेशन की बात करें तो orbit is a curved path. देखिए उम्मीद आपको दिखेगा, नहीं तो मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं। देखिए डेफिनेशन लिखा है मैंने यहां पे, an orbit is the curved path that an object in space such as star, planet, moon, asteroid or spacecraft take around another object due to gravity. समझिएगा, अगर आप समझने की कोशिश करें तो यहाँ पे बात हो रही है ड्यू टू ग्रेविटी, इसका मतलब है कि रॉकेट का बस इतना काम है कि सैटेलाइट को ऑर्बिट में ले जाके इंसर्ट कर देना। उसके बाद रॉकेट की ईंधन की कोई जरूरत नहीं है। सैटेलाइट में जो पैनल्स लगे होंगे, ऐसे सोलर पैनल्स होते हैं, वो उससे जो है एनर्जी इस तरह से लेता रहेगा, ऐसे जो है एनर्जी लेता रहेगा। और उसको घूमने के लिए भी कोई अलग एनर्जी नहीं चाहिए, क्योंकि वो आपने ऑर्बिट में छोड़ दिया है, तो वहां पे गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है, जिसके वजह से वो गोल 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 घूम रहा है एक इलेप्टिकल पाथ में। ठीक है जी। तो देखिए कुछ ऑर्बिट ऐसे होता है, और इस ऑर्बिट की दूरी, अगर हम ये अर्थ है, ये बीच का जो सरफेस है ये अर्थ है, पृथ्वी है, और पृथ्वी से जो दूरी है, एल्टीट्यूड की दूरी के अनुसार जो है हमने इसके नाम दिए हुए, ये पृथ्वी है, ये अर्थ है सर। तो पृथ्वी से 705 किलोमीटर की जो दूरी का ऑर्बिट होता है, इसको हम लोग सन सिंक्रोनस ऑर्बिट बोलते हैं। और इसमें जो है रिमोट सेंसिंग के लिए हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं, और उस सैटेलाइट की जो रफ्तार होती है वह 27,500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से होती है। आने वाले लेक्चरों में बस हम सीधे इसका नाम यूज करेंगे, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट, आपको पता होना चाहिए किस ऑर्बिट के बारे में बात कर रहे हैं। दूसरा आपका जीपीएस, आपको पता है ये नेविगेशन के लिए यूज करते हैं। तीसरा जियो स्टेशनरी सैटेलाइट। तो जब हमें कोई ऐसी सैटेलाइट लॉन्च करनी होती है जो कि अर्थ के फिक्स पॉइंट पे घूमे, यानी ये अर्थ है और ये मेरा सैटेलाइट है, तो अगर अर्थ के साथ साथ घूमे तो हमें उस सैटेलाइट को जियो स्टेशनरी में, आप देखेंगे मैंने एक फिक्स यहाँ पे एरिया कर दिया, अपने सैटेलाइट को फिक्स कर दिया, ना सैटेलाइट हिल रही है ना इसका फिक्स एरिया घूम रहा है, तो ऐसे ऐसे घूम रहा है। तो जब हमें कोई ऐसी स्पाई सैटेलाइट लॉन्च करनी होती है जो कि पर्टिकुलर लोकेशन मान लीजिए जिसपे निगरानी रखे 24 घंटे हमें बताए, तो हम जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट में लॉन्च करते हैं। जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट हमारे पृथ्वी से पैंतीस 35,780 किलोमीटर की दूरी पे होता है। पृथ्वी से जो इसकी दूरी होती है वो होती है 35,780 किलोमीटर की दूरी होती है और इसमें जो सैटेलाइट की रफ्तार होती है वह 11,000 के आसपास किलोमीटर पर आवर के रफ्तार से घूमती है। ऐसे तो आपने पहला नाम, पहला सुना आपने सन सिंक्रोनस, सन सिंक्रोनस सैटेलाइट, अरे ऑर्बिट, दूसरा जीपीएस और तीसरा जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, सॉरी ऑर्बिट। ये ऑर्बिट यानी कक्ष जिसपे जो है आपका सैटेलाइट जो है वो क्या करता है, परिक्रमा करता है। किसके इर्द गिर्द? अगर हम अर्थ की बात कर रहे हैं तो सारे अर्थ के ऑर्बिट हो गए तो अर्थ का ऑर्बिट हो गया। मार्स की बात करेंगे तो मार्स का ऑर्बिट हो जाएगा। मून की बात करें तो मून की ऑर्बिट की बात करेंगे। ये जो मैंने बताया ये हमने अर्थ ऑर्बिट के बारे में बताया है, पृथ्वी के कक्ष के बारे में बताया, पृथ्वी के कक्ष के बारे में बताया है आपको। अब अर्थ ऑर्बिट कई प्रकार के होते हैं और हर प्रकार, जैसे मैंने तीन बताया तो अलग-अलग यहाँ पे है। मैंने यहाँ पे पिक्चर्स लगाए हैं जो कि अभी आपको सेकंड, अ, फर्दर लेक्चर्स में मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। तो उम्मीद है आपको, देखिए मार्स के लिए, मार्स का मार्स ऑर्बिटर मिशन लॉन्च किया गया था। ये देखिए बहुत न्यूज में है मॉम। मॉम न्यूज में क्यों है? क्योंकि अगर आप करंट अफेयर पढ़ रहे होंगे तो अक्टूबर के महीने के में एक न्यूज आई थी कि आफ्टर एट ईयर मॉम ने अपना कनेक्शन खो दिया है। तो जो लोग स्पेस में या रुचि नहीं डेवलप हो पा रही है तो दो बॉलीवुड की फिल्म हम आपको बताने की कोशिश करेंगे। बॉलीवुड क्या कहेंगे, एक तो आपकी टॉलीवुड से है, एक रॉकेटरी, ये मूवी देखिएगा, आर माधवन की है, और दूसरी आप मंगलयान मिशन मंगल देख लीजिएगा, अक्षय कुमार की है। तो आपको थोड़ा सा जिस्ट समझ आएगा, थोड़ी सी रुचि डेवलप होगी भारतीय स्पेस प्रोजेक्ट के बारे में कि किस तरह से किस कठिनाइयों से लड़ते हुए हम लोग, स्टार्टिंग में मैंने एक पिक्चर लगाया था आपको कि आप देखेंगे कि ये समय था कि हम रिक्शे पे या साइकिल पे जो है अपने रॉकेट को एक जगह से लेके लॉन्च पैड तक ले जाते थे। हमारे पास कोई लॉन्च पैड था भी नहीं वैसे वास्तविकता में, 1962 की बात है ये। और आज एक से एक बेहतरीन रॉकेट हमारे पास है।
तो इसी के साथ आज की जो लेक्चर इसको हम समाप्त करते हैं और एक छोटा सा अनाउंसमेंट फिर से कर देते हैं। The complete preparation for your UPSC prelims, mains, UPSC prelims, mains and interview, UP PCS prelims, mains, interview, all the state examination, BPSC including MPPSC, Rajasthan PCS, आप सभी के लिए एडमिशन ओपन है मात्र 999। शायद अगर आप किताब खरीदने जाएंगे तो लक्ष्मीकांत की किताब आपको 700 रुपए की पड़ेगी, जो कि आपको लेनी ही पड़ती है, इसके बिना तो आपका काम नहीं चलेगा। केवल अगर आप एनसीईआरटी खरीदने जाइए तो कम से कम 2500 के आसपास की तो आपको एनसीईआरटी पड़ जाएगी। तो आप देखेंगे कि मैगजीन खरीदते हैं 12 महीने की, तो मान के चलिए आपके पास 1200 का तो मैगजीन हो जाएगा किसी भी कोचिंग की खरीदते हैं तो। कोई भी बुक खरीदते हैं, और भी देख लीजिए, अगर आप हिस्ट्री की 3 पुस्तकें खरीदते हैं तो लगभग 3000 की किताब है वो। तो अगर आप कंपेयर करेंगे कि हम लोगों का कोर्स इसमें ऑलरेडी देखिए आप IAS द्वारा पढ़ाया जा रहा है, जो कि शायद आप लोग का सौभाग्य है, मेरा तो सौभाग्य नहीं था, मैंने तो सो कॉल्ड दिल्ली की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट में पढ़ा, बट कोई IAS मुझे नहीं पढ़ाया। हाँ, मानते हैं उनका एक्सपीरियंस बहुत बड़ा होता है, पंद्रह पंद्रह बीस साल का एक्सपीरियंस है, लेकिन आप ये देखिए ना, आपको एक्सपीरियंस के साथ साथ आपको IAS पढ़ा रहे हैं, आप रूबरू हो रहे हैं IAS ऑफिसर जो ऑलरेडी सर्विस में है। शायद मुझे नहीं लगता है कि इस चांस को हाथ से जाने देना चाहिए। गांव के हर वो बच्चे को रिमोट एरिया में जो है उसको ये बात आप पहुंचाइए कि एक दिल्ली, दिल्ली के उच्चतम संस्था द्वारा, ब्यूरोक्रेट्स द्वारा जो एक कोर्स लाया गया जो केवल 999 रुपए पर मंथ के हिसाब से है, जिसमें आपको सब कुछ मिल रहा है, आप सोच भी नहीं सकते हैं। आपको लेक्चर मिल रहा है, टेस्ट सीरीज मिल रही है, और सबसे बड़ी बात जो Prisha IAS की इनोवेटिव प्लान है वो है मेंटरशिप। हम कहते नहीं है, हम करते हैं। आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं और आप देख सकते हैं कि मेंटरशिप प्रोग्राम हमारा किस तरह से कारगर है, जिसमें हम आपको वीकली एक जूम कॉल अटेंड करते हैं और आपकी जो भी समस्या है, चाहे वो पढ़ाई से रिलेटेड हो, चाहे आपकी इमोशनली चीज हो, चाहे आपका, आपका मन नहीं कर रहा है, आप बहुत व्यतीत हो रहे हैं, मन विचलित है, घर का सपोर्ट नहीं है, समाज का सपोर्ट नहीं है, वो गाइडेंस प्रोग्राम आपको केवल इतने मिल जा रहा है। भारत की कोई भी संस्था इस लेवल पे काम नहीं कर रही है, ये मेरा अनुभव कहता है और मुझे जो पता है। तो ज्यादा से ज्यादा लोग जोड़िए, एक सोशल कॉज है, नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है ये।
सोशल कॉज कर रहे हैं हम लोग, एक रेवोल्यूशन ला रहे हैं एजुकेशन में, एक क्रांति आ रही है जिसमें आपको लुभावने कोई कोई वादा लुभावना हम लोग नहीं कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं हम आपसे मेहनत कराएंगे। हम आपको छह घंटे अगर पढ़ा रहे हैं तो हम आपसे कहेंगे कि आप बारह घंटा आप भी पढ़ेंगे। आपको एक होमवर्क शीट दिया जाएगा, डेली डेली टास्क आपको दिया जाएगा, एक ट्रैकर रखा जाएगा आपको कि आप शेड्यूल पे रह रहे हैं। अपने गोल को अचीव करने के लिए छोटे छोटे कदम रोज आपको उठाने हैं। एक बड़ी सीढ़ी है UPSC, समझिएगा, ये एक बहुत बड़ी सीढ़ी है इस तरह से यहां पे बैठी है UPSC, आपका सपना मसूरी जाने का, लबासना। तो ये एक एक जो ब्रिक आपको बनानी है वो कैसे बनेगी, उसके लिए तो आपको प्रिशा से जुड़ना पड़ेगा, Prisha IAS से जुड़ना पड़ेगा। आपको रास्ता दिखाते हुए आपका हाथ पकड़ के हम लोग एक एक स्टेप पे ले जाएंगे ऐसे, और फिर आप अपने मंजिल लबासना पहुंच जाएंगे। बट उसके लिए जो समय लगेगा उसके लिए आपको जुड़ना पड़ेगा हमारे साथ। आठ से दस महीने आपको सब कुछ त्यागना पड़ेगा, मोह माया, आपका कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा। तो जुड़िए मात्र नौ सौ निन्यानवे में। I am not, I am sounding like a, but my intention was कि आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों को मैं ये बात पहुंचा पाऊं कि नौ सौ निन्यानवे में आपको एक बेहतर टीम मिल रही है, आपको IAS Officers मिल रहे हैं पढ़ाने वाले, आपको आईआईटीएंस मिल रहे हैं। इससे बेटर टीम आपको क्या मिलेगा? आप रिसर्च कर लीजिए मार्केट में, मार्केट में जाइए, रिसर्च करिए और प्रोफाइल के बारे में। हम किसी भी टीचर को कुछ भी ऐसा नहीं कह रहे, बट यू आप इतने तो सक्षम है ना, आप इक्कीस साल के हैं, इक्कीस साल एज क्यों रखा है UPSC ने? आपकी बुद्धि विवेक का विकास हो चुका है कि आप ये निर्णय ले सके क्या सही है और क्या गलत है। नहीं तो आपको अठारह साल रख देता, सोलह साल में रख देता कि आप सोलह साल में निकालिए। एलिजिबिलिटी ट्वेंटी वन क्यों किया गया है कि आप ये सही निर्णय तो ले पाओ कि कौन सी किताब पढ़नी है और कौन सी नहीं पढ़नी है, कौन से मार्गदर्शक देने वाले गुरु सही है या गलत है, क्या बहुत कुछ तो नहीं पढ़ा रहे हैं हमें, अंधेरे में तो नहीं रख रहे हैं। तो चलिए इसी के साथ thank you so much listening में, टेक केयर।